नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा चार में गणित पढ़ेंगे। कक्षा चार के गणित में इसके पहले जो मैंने आपको वीडियो था उसमें मैंने पेज नंबर 47 तक कंप्लीट करवा दिया था। आज हमारा पेज नंबर 48 है और चौथा चैप्टर है। तो ये मैं आपको स्वाध्याय पोथी में समझा रही, आप ध्यान से समझिएगा और फिर भरिएगा। तो इसमें लिखा है आठ महीने में सारे दांत आ सॉरी बच्चों, सात महीने में सारे दांत आ चुके थे तब खाना शुरू किया। तो यहाँ पे आपको छः लिखना है। पिल्ले का जन पिल्ले का जन्म तो पहले और एक साल बाद उसे तीन पिल्ले को जन्म दिया तो सात। अब आपको क्या करना है, एक पिल्ला जन्म के बाद कितने हफ्ते में डगमगाता हुए चलने लगा तो चार सप्ताह। दो सप्ताह में कितने दिन होंगे तो चौदह दिन। पिल्ले के सभी दांत कब आ गए तो सात महीने में। जब पिल्ले की आंख खुली और वह अच्छी तरह चलने लगा उसके बीच कितना समय लगा तो चार सप्ताह। पिल्ला संपूर्ण कुत्ता कब बना तो एक साल में। तो इस तरह से आपको ये सारे प्रश्न लिखने हैं। ये सारे उत्तर आपको किताब है उसमें से मिल जाएगा, लेकिन मैंने यहाँ पे आपको भरा दिया है, आप देख के और समझ के भर लीजिएगा। प्रश्न नंबर बारहवां है, निम्नलिखित चित्र और जानकारी के आधार पर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर बारहवां है, निम्नलिखित चित्र और जानकारी के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इस तरह से आपको अपू हाथी के दादाजी कितने 95 वर्षीय, चूचू के चूहे के दादाजी दो वर्ष और रानी के रानी के दादाजी 70 वर्ष। इस पे से आपको आंसर देने हैं। अपू के दादाजी रानी के दादाजी की तुलना में कितने बड़े हैं, तो कुछ नहीं करना बच्चों, ये अपू के दादाजी की वर्ष आपको यहाँ पे दी है और फिर रानी का दिया है, तो इसमें से हमको घटा देंगे तो हमको आंसर मिल जाएगा। तो हमारा आंसर आएगा 25 वर्ष। चूचू चूहे के दादाजी अपू के दादाजी की तुलना में कितने छोटे हैं, तो चूचू के चूहा दो दादाजी दो वर्षीय और फिर आपको हप्पू के, तो इसमें से आपको इसका माइनस कर देंगे तो वो जवाब हमारा आ जाएगा। प्रश्न नंबर तेरह, निम्नलिखित प्रश्नों की गणना कीजिए। किंजल ने रात आठ पंद्रह बजे से नौ तीस तक अपना गृह कार्य किया तो उसे कितना समय तक गृह कार्य किया होगा। तो मिनट और घंटों में इस तरह से हमें लिखेंगे, मिनट के सामने मिनट वाली संख्या और घंटों के सामने घंटों वाली संख्या। जीरो में से पाँच नहीं घटेगा, एक उधार लिया, दस में से पाँच गया पाँच, दो में से एक गया तो एक, नौ में से आठ गया तो एक। इस तरह से हम घटा देंगे तो हमारा आंसर आएगा एक घंटा पंद्रह मिनट तक गृह कार्य किया। अब प्रश्न नंबर तीसरे का, तेरहवें का प्रश्न नंबर दूसरा, जीनल ने तीन चालीस बजे से लेके पाँच पचास बजे तक अपने भाई को पढ़ाया तो जिनल ने कितने समय तक अपने भाई को पढ़ाया होगा? तो इसमें भी बच्चों वही करना है, घंटे के सामने घंटा और मिनट के सामने मिनट। तो पचास और चालीस, यहाँ पे पाँच और चार, ज़ीरो का ज़ीरो, पाँच में से चार गया एक, पाँच में से चार गया एक। तो किंजल ने एक घंटे दस मिनट तक अपने भाई को पढ़ाया। प्रश्न नंबर तीसरा, अहमदाबाद में सात पिस्तालीस बजे निकली हुई बस अंबाजी बारह पाँच बजे पहुँचती है तो बस को अहमदाबाद में, अहमदाबाद से अंबाजी पहुँचने में कितने समय लगे? तो इसको भी हमें इसी तरह से हल करना है बच्चों। एक तरफ़ मिनट और एक तरफ़ घंटा एक तरफ़ मिनट और एक तरफ़ घंटा लिखना, उसके सामने वो संख्या लिख देने की है। तो यहाँ पे क्या किया है बच्चों? साठ लिखा है। साठ लिखा और यहाँ पे ग्यारह लिखा और यहाँ पे फिर उसी को काट दिया। तो हमने क्या किया, साठ यहाँ पे दस में से पाँच गया तो पाँच और यहाँ पे क्या बचा चार में से चार गया तो देखो बच्चों इसमें क्या किया है, मिनट के सामने तो बारह और पाँच लिखा है, सात और पिस्तालीस लिखा। अब हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो पचपन हो जाएगा, तो इसीलिए यहाँ पे साठ लिख दिया है। अब आपको पाँच में से पाँच ज़ीरो और फिर यहाँ पे क्या बचा है, छह बचा, छह में से चार गया तो दो। उसी तरह यहाँ पे एक जो हमने इधर एक संख्या दे दी तो यहाँ पे हमारा एक संख्या कम गिना जाएगा, यानी ग्यारह गिना जाएगा। तो यहाँ पे ग्यारह में से सात गया तो चार। इस तरह से चार घंटे बीस मिनट का समय लेता है। चौथा है प्रश्न नंबर एक, विद्यार्थी में गणित की पीरियड तास यानी पीरियड ग्यारह पंद्रह बजे से लेके बारह पाँच बजे तक का है तो गणित का पीरियड कितने समय में लगता है? तो जैसे हमने ऊपर वाला किया था कि यहाँ पे पंद्रह मिनट था तो हमने इन सबको जोड़ा तो कितना बीस हुआ, तो इसीलिए एक मिनट कितने सेकंड का होता है, साठ का, इसीलिए यहाँ पे साठ लिखा है। तो यहाँ पे पाँच में से पाँच गया तो जीरो और फिर एक में से पाँच, छह में से पाँच घटा दिया तो पाँच। अब यहाँ पे हमने जब एक दे दिया तो यहाँ पे भी एक कम कर देंगे, यानी यहाँ पे भी ग्यारह आ जाएगा तो ग्यारह में से ग्यारह इसको हम काट देंगे, ग्यारह में से ग्यारह गया तो जीरो, तो आंसर आएगा तो गणित का पीरियड जीरो घंटा पचास मिनट में लगता है। पांचवा प्रश्न है, एक बर्थडे यानी जन्मदिन की पार्टी शाम आठ पैंतीस बजे आरंभ होती है और रात में पा, दस पाँच बजे पूर्ण हुई तो बर्थडे पार्टी कितने समय तक चली? तो उसी तरह इसमें भी हम करेंगे दस पाँच और आठ पाँच। हम ऐसी संख्या क्यों लेते हैं, जब यहाँ पे एक ही संख्या होती है तो हमें इस तरह का नियम करना होता है। जो यहाँ पे भी आ, मिनट में भी दो संख्या होती है ना बच्चों तो हमें नहीं लेना पड़ता, पर यहाँ पे मिनट वाली संख्या में एक ही संख्या, इसीलिए हम हमें ऐसा करना पड़ता है। तो यहाँ पे साठ लिख दिया तो पाँच में से पाँच जीरो और छह में से तीन गया तो तीन और दस में से आठ यहाँ पे फिर क्या बचेगा? इधर एक दे दिया तो यहाँ पे नौ बचेगा, नौ में से आठ गया तो आठ। एक घंटा तीस मिनट तक बर्थडे की पार्टी चली। प्रश्न नंबर चौदह, तालिका की सूचना के ध्यान में रखकर हाँ या ना से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। यहाँ पे आपको क्रम दिया है, यहाँ पे वस्तु वस्तु में है कफ, सिरप, बटर, दवाई की गोली, मिठाई, नमकीन। उत्पादन की संख्या, अब कफ सिरप की उत्पादन की संख्या है पाँच तीन दो सत्रह, समाप्त की संख्या है पाँच तीन उन्नीस। तो जुलाई 2018 में उपयोग में ले सकते हैं हाँ या ना। तो यहाँ पे हमको कफ सिरप की संख्या, उत्पादन संख्या सत्रह दी है और डेट, एक्सपायर डेट हमारी यहाँ पे उन्नीस दी, यानी खत्म होने की डेट उन्नीस, सन उन्नीस है, तो हम इस्तेमाल में ले सकते हैं। बटर की संख्या अठारह है और उत्पाद खत्म होने की संख्या उन्नीस, तो इसमें भी हाँ गो आपको ये देखना बच्चों, अगर यहाँ से यहाँ की संख्या लास्ट वाली कम है तो ना आएगा, ज्यादा होगी या बराबर होगी तो भी ना आएगा। दवाओं की गोली पंद्रह और यहाँ पे लास्ट में सत्रह दी है कि उत्पादन की संख्या सत्रह होनी चाहिए। यहाँ पे पाँच पंद्रह है और पाँच सत्रह है, यानी आपको डायरेक्ट मंथ नहीं दिया हुआ है, इसीलिए यहाँ पे ना आएगा। मिठाई में एक अट्ठारह और दो अट्ठारह तो भी ना। नमकीन अक्टूबर 2017 और अप्रैल 2018 तो ये ना। खत्म होने की संख्या तो हम नहीं ले सकते क्योंकि अक्टूबर और अप्रैल में आ गया ना, इसके लिए। प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला, यदि एक धन धा, धाना दाल के पैकेट के उत्पादन ऊपर उत्पादन की संख्या चार सात लिखा हो और सप्ताह की संख्या दस आठ लिखा हो तो उत्पादन तारीख और सप्ताह तारीख के बीच कितने समय लगेंगे? तो उसी तरह हम यहाँ पे भी मिनट और घंटे में लिख देंगे दस आठ, ये दस आठ और ये चार आठ। तो यहाँ पे भी आठ में से आठ गया तो जीरो, जीरो का जीरो और दस में से चार घटाएंगे तो छह, तो छह महीने। अब दूसरा, यदि एक घी के डब्बे के ऊपर उत्पादन संख्या उन्नीस दो उन्नीस बारह सत्रह हो और उत्पादन की संख्या अठारह में उपयोग कर लेना है तो उन्नीस चार अठारह के दिन उपयोग में ली जा सकती है। तो यहाँ पे पहले हम घटाएंगे तो तीस और छः और एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, यहाँ पे क्या लिखा है बच्चों, अट्ठा एक सौ अस्सी दिन में उपयोग में ले सकते। तो पहले तो हम घटा देंगे तीस छक एक सौ अस्सी, ये कट जाएगा, छह महीने का गैप आएगा तो हम लिख देंगे हाँ।
प्रश्न नंबर तीसरा, यदि एक तेल के डब्बे के ऊपर उत्पादन संख्या तारीख नवंबर 2017 है और समाप्त तारीख उत्पादन तारीख में 12 महीना लिखा है तो दिसंबर 2018 में ये डब्बे का उपयोग करना सुरक्षित होगा? नहीं। क्यों? तो ये 2018 है और लिखा है उत्पादन संख्या 12 महीने, तो 2017 और 18 ये क्या कौन सा महीना लिखा है? नवंबर, और ये दिसंबर, तो नहीं होगा, नहीं किया जा सकता क्योंकि तेल के डब्बे 12 महीने अक्टूबर में पूरे हो जाएँगे। चौथा प्रश्न है, यदि एक चाय के पैकेट पे उत्पादन तारीख सत्ताईस तीन सत्रह लिखी जाए और उस पर सप्ताह समय उत्पादन तारीख में बारह महीने तक लिखी गई हो तो पैकेट को कितनी तारीख के ऊपर करना सुरक्षित रहेगा? तो हम उत्पादन तारीख क्या है हमारी सत्ताईस तीन सत्रह और बारह महीने यानी एक साल में छब्बीस तीन अट्ठारह तक उपयोग कर सकते हैं। प्रश्न नंबर पांचवा है, यदि एक ब्रेड के पैकेट पे उत्पादन तारीख तीन दो दो अट्ठारह लिखी है और उसे सप्ताह तारीख का समय उत्पादन तारीख के तीन दिन तक लिखा था और उस पैकेट को किस तारीख तक उपयोग में करना सुरक्षित रहेगा? तो उत्पादन तारीख हमारे तीन दो अट्ठारह है और सप्ताह तीन दिन में तीन आ, समाप्त दिन तीन करना है तो एक दिन पहले उसका उपयोग कर सकते हैं यानी पाँच। सोलहवां प्रश्न है, तारीख के उदाहरण के अनुसार विस्तार में कीजिए। अब यहाँ पे लिखा है दो तीन सात और बारह मार्च दो हजार सात, तो दो हजार सात इस तरह से आपको लिखना है। तो तीसरा महीना मार्च होता है तो आपको इस तरह से लिख देना है। तो यहाँ पे लिखा है सत्ताईस आठ उन्नीस सौ सैंतीस, तो हम लिखेंगे सत्ताईस पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, तो हम लिखेंगे सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर। फिर है चार नौ आठ, तो चार सितंबर दो हजार अट्ठारह। फिर तीस पाँच अट्ठारह, तो तीस मई दो हजार अट्ठारह। पंद्रह छः उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियासी, तो पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ छियासी। आगे है ग्यारह दस दस, तो ग्यारह अक्टूबर दो हजार दस। तेईस नौ दो हजार उन्नीस सौ सतासी, तो तेईस जून उन्नीस सौ एटी सेवन। फिर आठवां है उन्नीस एक उन्नीस एक उन्नीस सौ तिरानवे, तो एक जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे। पाँच ग्यारह नाइन उन्नीस सौ बयासी, पाँच नवंबर उन्नीस सौ बयासी। इक्कीस चार उन्नीस सौ चौरानवे, तो इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे। इस तरह से बच्चों आपको प्रश्न नंबर सोलहवें तक स्वाध्याय पोथी में कंप्लीट कर लेना है। आज मैंने आपको page number eighty sorry forty eight, forty nine और फिफ्टी पेज तक कंप्लीट करवाया है तो आप भी वीडियो देख देख के स्वाध्याय पोथी में कंप्लीट कर लीजिएगा। यही आज का आपका घर काम है। इसके आगे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सिखाऊँगी। धन्यवाद।